राजयों सलेल उठिया जी नेशनल चेर्मेन आप एसी डिपार्टमेंट के पर्सों यूजीशी ने एक ग्राइड लाइन जारी किया कि हाईर एकलान में इन्वेस्टीज के हाईर एकलान अर्था प्रोफिसर्स के पोस्ट पर कंडिडेट्स अब लेबल नहीं है यह स्टी ओवी सी के अथ हमाई डे रिजर्ब किया जाना चाहिए तो कांग्रेस पार्टी ने प्रोटेस्ट किया कल और अब कोरी गंडम जारी कर दिया यूजीशी ने कि हम ऐसा करने नहीं जा रहे है लेकिन इसने इस से हमें एक सच रखने का मौका मिला है कि जो मोहन भागवजी ने कभी कहा था कि आरच्छण का रिविव होना चाहिए वह बात अब सत्यापित हो गई हलाकि बिहार का चुनाओ हारने के बाद उन्होंने कहा था हमने नहीं किया बाद में वह आरच्छण की मजम्मत भी किया उन्होंने लेकिन मैं आपको बता दूँ कि जो ए रिजिनिंग दी जाती है कि कंडिडेट अबलेबल नहीं है गलत है प्रेस स्टेट्मिंट अभी जाएगा उसमें प्रोफेसर रतनलाल दलाही नुवस्टी के हैं हिंदू कालेज के इग्यारा किताब में लिखी हैं दोहजार अठार से प्रोफेसर सिप के लिए इलिजबिल हैं एक केस स्टेडी में दे रहा हूं प्रोफेसर उनको नहीं बनाया गया हंड़ेट फिप्टी-नाइन इंस्टिट्यूट्स जो इंस्टिट्यूट्स इंपार्टेंस कंटी की जो इंपार्टेंस इंस्टिट्यूट्स हैं उनमें से जैसे की हम आपको बताते हैं कि उन में से एक भी एक भी S.C.S.T. के लोग नहीं तो मैं इस मामले में धन्यवाद भी करूँगा UGC को कि UGC ने मुझे रखने का मौका दिया देखे इसमें IIT 23 है NIT 31 है IIIT 23 है School of Planning Arture ट्रक्शर 3 है Indian Institute of Management 20 है National Institute of Design 6 है वगहरा वगहरा इसमें एक भी Director एक भी VC नहीं है उत्तर व्रदेश में तीस इस्टेट इन्वस्टीज गॉर्मेंट फंडेड हैं एक वाई चांसलर नहीं है सेंटर गॉर्मेंट में पैंतालीस इन्वस्टीज हैं जिसमें एक स्थी है और एक एस्टी है और मिनिस्टर सुभा सरकार्टी ने पार्लामिन में बोला कि एक हजार पांस प्रोफेसर्स में 69 एस्टी के हैं जो 6.6 से एटाता है पंद्र एस्टी के हैं जो 1.4 आता है 41 OBC के हैं जो 4.7 आता है यानि यह इस्थिती है यह नहीं भरा जा रहा यह कहते हुए कि मैंने एक एक्जाम्पल दिया है प्रोफेसर रतनलाल का मैं हंडर्स एक्जाम्पल दे सकता हूं कि एस्टी OBC के असोसियेट प्रोफेसर और सुटेबल फार प्रोफेसर पोस्ट बट इंटरव्यू में उनका मार्स कम कर दिया जाता है एक स्टडी दी जा रही है आपको इस ओस्टडी में सिबिल सर्विसेस में एस्टी के लिए OBC के लिए OBC के लिए UPSC में अलग से इंटर्व्यू बोर्ट बनाया जाता है ताकि जस्टिस किया जाए या हम मानते हुए कि एस्टी एस्टी OBC के जो UPSC के इंटर्वीज है या जो कन्निर्वेट्स हैं ये वीक है इनको अलग से बोर्ट दिया जाए जब रिटेन एक जाम का मामला आता है तो OBC और जनर्र कटिगरी के रिटेन मार्स में एक परसेंट का भी फरक नहीं है कम है और इंटर्व्यू में कितना डिफरेंस आता है पांच परसेंट का आता है ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है सिरूल कास्ट का और जनर्र कटिगरी के रिटेन में दो परसेंट का फरक है और इंटर्व्यू में एक परसेंट का डिफरेंस है ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है ये हिंदोस्तान टाइम्स कि हिंदोस्तान टाइम्स ने रिपोर्टर फाइल किया दो कि रंपेट रंफेंट डिस्क्रिमिनेशन है मैं धन्यवाद करता हूं यूजीसी को कि कम्स्क्म हमें मौका दिया यह कहने का कि 45 Central Government के Investors में AXC है के वल AXC है 159 जो Institutes of Excellence हैं country के उसमें AXC AXC नहीं है Interview में Discriminate किया जाता है OBC का AXC का मैंने बता दिया उसी तरीके से अगर आज प्रोफेसर्स की पोस्ट वैकेंट है तो यह बात नहीं कि AXC, AXC, OBC के Conduitable नहीं है Available है उनको reject कर दिया जाता है ताकि de-reject करके fill up किया जा जन्नल कटेगरी से जब कारपुरी ठाकूर को भारत रतन का सम्मान गोसित किया तभी मुझे डर लग गया कि कुछ न कुछ गड़बर होने वाला है अब कारपुरी ठाकूर के विचार को और मारेंगे RSS ने पूरी जिन्दगी कारपुरी ठाकूर जी का विरोध किया और उसका पैणाम हुआ कि जो कांग्रेस और RGD की सरकार के दबाव से नितिश कुमार जी को करीब पांच लाख नोकरी देनी पड़ी यही नितिश कुमार जब BJP के साथ थे तो क्यों नहीं नोकरी मिलती है उसके वज़े से BJP घपड़ा करके टापल डाउन किया है की मोदी जी ने 10 साल में नौ लाख करीब नौ लाख तक ही रोजगार दिया अकेले राहूल गांधी जी खरगे जी के नेतरोत में चल रही कांग्रेस हो लालू जी के नेतरोत में चल रही RGD के सह्योक से बनीर बिहार की सरकार ने करीब पांच लाख रोजगार दिया है इसलिए सरकार गिराया है तो आरच्छन विरोधी है यह मनुबादी है दलिद विरोधी है OBC विरोधी है अब कारफुरी ठाकुर्जी के विरोधी है सोसल जेस्टिस के विरोधी है धन्यवाद मेरे सही होगी लेलोटिया जी अपनी बात को रखेंगे जो वो इसे है प्रिंट वाले लोग हैं उनको दे दो इंग्लिस बहुत बहुत धन्यवाद आप सब को आज इस मैतपूर्ण प्रेसवारता के अंदर जो आमंतरित किया गया हम लोग यहां पर जो अभी यूजीसी ने एक रिसेंटली एक ड्राफ्ट पेश किया डी रिजर्वेशन को लेकर एजुकेशन इंस्टिट्यूट्स के अंदर उसको कंडेम करने के लिए हम यहां पर उधित्राज जी के साथ में उपस्ते थें मैं बाबा साथ भीम रहा हूँ अंबेटकर जी को कोट करना चाहूंगा उन्होंने कहा था प्रोग्रेस अफ एनी सोसाइटी डिपेंज अन दे प्रोग्रेस अफ एजुकेशन इन देट सोसाइटी और इसके साथ साथ मैं सावितरी बाई फूले फातिमा शेक चतरपजती साहुजी माहराज को भी याद करना चाहूंगा कि समाज के लिए उन्होंने शिक्षा को कितना महत्पून समझा था और आज ठीक उसके विपरित जो बाबा साथ भीमड़ा उंबेटकर जी ने समिधान में SC, ST, OBC महिलाओं के लिए जो शिक्षा महत्पून बताई थी राइट टू एजुकेशन की बात कई थी आज उसको धीरे धीरे पुरी साजिश के तहट भारतिय जनता पार्टी और RSS समिधान को पूरा खतम करना चाहती है हमारे उस अधिकार को छीनना चाहती है जो समिधान में बाबा साथ भीमराव अंबेटकर जी ने हमको दिया था यहाँ पर जो UGC के चेर्मेने हमारी ये डिमांड भी है कि जो जगदीश कुमार है जो UGC के अभी चेर्मेने ये कौन है इनको तुरंत परभाव से टर्मिनेट किया जाए और ये जो इनकी डिमांड है जो इनका प्रपोजल है इसको विड्रॉ करें लिखित में माफी मांगे पुरे SCST, OBC जो भौजन समाज है उससे जो हमारा शिक्षित वर्ग है अगर उस शिक्षित वर्ग को इस तरीके से डिस्टर्ब करना चाहते हैं जैसा अभी उलेक प्रोफेसर रतनलाल जी का यहां पर हमारे साथी बहुती सीनियर लीडर उधित राज जी ने किया कि उनको दशकों तक पढ़ाने के बाद भी युनिवर्सटी के अंदर उनको अभी रेगुलराइज नहीं किया ठीक उसी तरीके से प्रोफेसर रितु कुमार जो भी युनिवर्सटी के अंदर धरना दे रही है प्रोफेसर लक्षमन यादव जिनको मैं मेंशन करना चाहूँगा कि उनको नौकरी से निकाल दिया यह डीरिजर्वेशन की बात नहीं करें तो नौकरियों से भी निकाल रहे है और अभी जिस तरीके से अभी उधित राजी यहां पर कह रहे थे कि not found suitable कहकर यह लोग हमारे जो SC, ST, OBC के जो teaching staff है non-teaching staff है उसकी जगा पर general community के लोगों को वहां पर नौकरी दे देते हैं और यह सही खा कि यह सोच बहुत खतरनाक सोच है जो सविधान से परे है और यह मनुवादी की सोच है यहां पर यह जो chairman जगदीश कुमार है इनको पहले BJP ने appoint किया इनको JNU के अंदर महां पर vice VC बनाया और वो बनाने के पीछे सोच थी कि वो इतना prestigious institution था कि उस institution के अंदर एक divide करें और वो divide ऐसा कर दें कि उसका जो महत्वा JNU का जो उसकी sanctity थी उसको सेफरनाइस कर दिया और आज वहां पर जो students हैं उनके मन में इतनी खटास पैदा हो गई कि वहां पर वो आज धर्म की राजनीती JNU के अंदर गुज गई ये मुझे कहने में कोई घुरेज नहीं कोई परेज नहीं कि जगदीश कुमार को तुरंट terminate किया जाए क्योंकि ये बीजेपी का appointment नहीं है ये RSS का स्टूज है जो एक भगवा करन की विचारधारा को दिमाग में रखकर आज युनिवर्स्टी में काम कर रहा है यहाँ पर मैं करनलोजी के ओपर भी बात करना चाहूँगा कि ये जो इन्होंने शुरुवात आज एक ड्राफ्ट पेश करके यहाँ पर किया इसके पीछे जो इनके एजुकेशन के मिनिस्टर है उन्होंने एक स्टेट्मेंट दिया पार्लेमेंट के अंदर और उन्होंने कहा कि 42 परसेंट धर्मेंदर परधान जो मिनिस्टर हैं उन्होंने बताया कि 45 सेंट्रल युनिवर्स्टीज के अंदर 42 परसेंट अभी SC, ST, OBC की vacancies vacant है अगर सेंट्रल युनिवर्स्टीज में 42 परतिशत अगर vacancy, SC, ST, OBC minority की है और जिस तरीके से अभी उतेत राज्जी ने उलेक किया कि वो वहाँ पर SC का एक और ST का एक ये लोग अभी वहाँ पर कारे रत हैं जबकि वहाँ पर हमारी जो संख्या होनी चाहिए थी वो 7,000 जो सैंक्षन SC, ST, OBC की जो पूस्ट हैं उसके अंदर 3,007 हमारी वहाँ पर अभी vacancies हैं तो ये बहुत गंभीर मुद्दा है और अभी जैराम रमेज जी ने भी इसके उपर एक tweet किया और पूरी Congress Party ने एक फैंसला लिया कि हम लोग इस draft का विरोध करेंगे क्योंकि हम ये मानते हैं कि जिस परिवार में जिस समाज में अगर शिक्षा खतम हो जाएगी तो वो समाज कभी progress नहीं कर सकता आगे नहीं बढ़ सकता और ये बाबा साब भीम रहा हूं बेट कर की सोच को लेकर हम ये मांग करते हैं कि जो BJP RSS ने जो पिछले 2015 के अंदर जो 55% UGC का जो एक उनका बजट था उसको reduce किया और उसके continuously हर साल उसको कम करते करते एक सीधा attack कर रहे हैं वो लोग हमारे educational institutions के उपर SC, ST, OBC students के उपर teaching, non-teaching staff के उपर कि जब हमारे पास में budget ही नहीं होगा तो इनके पास में एक और भाना आ जाएगा कि हमारे पास में पैसा नहीं है budget नहीं है तो हम नौकरी नहीं दे सकते और जो हमारी नौकरियां backlog के अंदर खाली पड़ी हैं backlog भरने का काम नहीं कर रहे हैं उस backlog के ओपर यह लोग यह बात करेंगे कि यहां पर not found suitable और उसके बाद में वो किसी और को वहाँ पर नौकरी दे देंगे भारतिय जंता पार्टी ने यह जो इनका anti-SCST OBC anti-bhujan जो इनकी ideology है उसके ओपर इनोंने जो अपने 2014 के बाद से कभी तो इनोंने backlog vacancies को बढ़ाने का काम किया 200 point roaster system 2019 में इनोंने लागू किया amendment to SCST prevention of atrocity act 1989 को इनोंने उसके अंदर भी उसको dilute करने का काम किया जिसका आप सब लोगों को मालूमा के 2 April को जो जनांदोलन पुरे देश के अंदर खड़ा हुआ था जिसकी वज़े से भारतिय जंता पार्टी की सरकार को घुटने टेकने पड़े और वो उन्होंने अपना जो amendment था उसको वापिस लिया ठीक उसी तरीके से इन्होंने अभी जो scholarships हैं जो SCST OBC minority के लिए हैं उसको भी scrap करने का काम किया तो मैं सीधे तोर पे आरोप लगाना चाहता हूँ नरेंदर मोधी की सरकार के ओपर के ये anti-bhujan anti-SCST OBC के सरकार है मैं demand फिर दुबार से दोराना चाहूँगा कि ये जो UGC का chairman ने इसको तुरंट terminate किया जाए और लिखित रूप में इसको माफी माँगनी चाहें पुरे समाज से कि आइंदा इस तरीके की गलती या इस तरीके का मजाक हमारे की की ये भले वापिस कर लें हो लेकिन जो सरक्मस्टांसेस हैं वो इससे ज़्यादा चीजें कह जाती है एक तरफ कारपुली ठाकुर जी को आप भारत रतन दे रहे हो और दूसरी तरब उसी सरकार को गिरा रहे हो जिसने नौकरियां दी है कारपुली ठाकुर जी आरच्छर के लिए जाने जाते हैं आप आरच्छर पूरे देश में खतम कर दे रहे हो 45 इंवर्स्ट्री में एक एस्सी वाइस चांसलर इंवर्स्ट्री जहां उत्तरफदेश की फंडेट एक एस्सी नहीं है एक एस्सी नहीं है यह जबकि गवर्नमेंट गवर्नर पॉइंटीज होते हैं इसमें हार्ली मेरिट होती है सब आरच्छ के लोग हैं 159 जो टाप इंस्टिटूट्स हैं कंट्री के एक डारेक्टर एक वीसी एस्सी का नहीं है तो हमें कहने का मौका दिया कि यह पूरे आरच्छ के लोगों को भर दिया है इंस्टिटूट्स में और एस्सी एस्टी ओबीची के खिलाफ हैं बस धन्यवद्ट झाल झाल